नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का online Adda for study YouTube channel पर। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं, किसी भर्ती संबंधित कोई भी जानकारी होती है आप सभी को online Adda for study channel के माध्यम से दे दी जाती है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही शेयर कर दीजिए और जिन छात्रों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरुआत करेंगे दोस्तों सबसे पहली अपडेट के बारे में, लेकिन उससे पहले दो चीज़ें आप सभी को क्लियर करना चाहूँगा कि आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश के अंदर कोई भर्ती निकलती है तो पहले से अभ्यर्थी उसके लिए धरना प्रदर्शन करते हैं। धरना प्रदर्शन करके जैसे तैसे भर्तियों के विज्ञापन जारी होते हैं, फिर उसकी परीक्षाएं होती हैं और परीक्षा के बाद सबसे कॉमन चीज़ देखने के लिए मिलती है कि हमारे उत्तर प्रदेश के अंदर मैंने आज तक कोई ऐसी भर्ती नहीं देखी जिसके अंदर एक भी क्वेश्चन गलत ना मिला हो या फिर ऐसा हो कि वहाँ पे दो चार क्वेश्चन गलत ना देखने के लिए मिले हों। चाहे वो upsssc की भर्ती हो या फिर upsssc की भर्ती हो या फिर अगर बात की जाए बाबू की भर्ती या क्लर्क की भर्ती या शिक्षक की भर्ती, चाहे आपकी पीसीएस बनने की भर्ती क्यों ना हो, उसके अंदर भी पीसीएस बड़ी परीक्षा देखने के लिए मिलती है। लेकिन बावजूद इसके हमारे पास ऐसे विशेषज्ञ नहीं हैं जो डेढ़ सौ क्वेश्चन सही तरीके से बना सकें। इस प्रकार के मामले हर भर्ती में देखने के लिए मिलते हैं। अब एक बार फिर से पीसीएस की प्रारंभिक परीक्षा की जब बात आती है तो वहाँ पे बताया जा रहा है कि लगभग आठ सवालों को लेकर आपत्तियाँ हैं और फिर उसके बाद मामला न्यायालय में जाता है तो भर्तियाँ लटकी रहती हैं। उसी को लेकर नीचे जानकारी देखने के लिए मिलती है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से हाल ही में आयोजित हुई पीसीएस की प्रथम परीक्षा की अगर बात की जाए, क्वेश्चन के सामान्य अध्ययन के अंदर आठ प्रश्नों पर प्रतियोगी छात्रों के माध्यम से विशेषज्ञों ने आपत्ति का दावा किया है और साथ ही दो प्रश्नों पर अंग्रेजी से हिंदी में अनुवाद में त्रुटि देखने के लिए मिली है, जबकि हिंदी में अनुवाद की त्रुटि यहाँ से अगर बात की विशेषज्ञ की योग्यता पर सवाल खड़ी करती है। सीरीज ए की अगर बात की जाए प्रश्न संख्या छियालीस और इसके अलावा काउंसिलिंग ऑफ स्टेट्स के अनुवाद को लेकर राज्य विधान परिषद किया गया है, जो कि यहाँ पे आप सभी के सामने गलत बताया जा रहा है। इसके अलावा और भी कई क्वेश्चन हैं जिनके अंदर यहाँ से छात्रों के माध्यम से सवाल खड़े किए गए हैं। इन शॉर्ट ये है कि आठ सवाल यहाँ से फिर से गलत देखने के लिए मिले हैं। अब इन आठ सवालों को गलत किया जाएगा या फिर डिलीट किया जाएगा या फिर न्यायालय के ऊपर छोड़ दिया जाएगा, इसका फैसला अब upsssc को लेना है। लेकिन हमारा सवाल ये था कि क्या हमारे पास ऐसे कोई विशेषज्ञ नहीं है जो डेढ़ सौ के डेढ़ सौ क्वेश्चन सही तरीके से बना सकें। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है एक बार फिर से कोरोना संक्रमण बढ़ने के बारे में। पिछले तीन से चार दिनों से लगातार इस प्रकार की जानकारी आप सभी के सामने आ रही है और ये जानकारी इसलिए भी अहम हो जाती है क्योंकि उत्तर प्रदेश ही नहीं पूरे देश के अंदर शिक्षा विभाग पूरे तरीके से बंद हो जाता है। यहाँ पे आप सभी को फिर से देखने के लिए मिलेगा कि कोरोना संक्रमण की अगर बात की जाए एक्टिव मामलों को लेकर लगभग अड़तालीस हज़ार के आसपास पहुँच चुका है। देश भर में सोमवार को अगर बात की जाए कोरोना संक्रमण के बारे में तो आठ हज़ार चौरासी नए मामले देखे गए हैं। इसको लेकर अगर बात की जाए सक्रिय मरीजों की संख्या अड़तालीस हज़ार से ज़्यादा हो चुकी है। यूपी में भी लगातार इसको लेकर जो मामले बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं, एक दिन में दो सौ अट्ठावन के आसपास जो मरीज हैं वो मिले हैं।
लेकिन इन सभी के बीच सबसे पॉजिटिव बात यह है कि यहाँ पे कोरोना से ठीक होने वाले जो प्रतिशत है वो राष्ट्रीय दर आप सभी को अठानवे दशमलव छः आठ प्रतिशत देखने के लिए मिली है। कोरोना से अब तक संक्रमित हो चुके लोगों की संख्या की अगर बात की जाए तो ये आपको देखने के लिए मिलती है और इसके अलावा मृतक की संख्या भी नीचे बताई गई है। फिलहाल मामला यह है कि थोड़ी सावधानी और बरतने की आवश्यकता है। एक बार फिर से संक्रमण बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है, क्योंकि अगर जितनी लापरवाही होगी उतना ही नुकसान देखने के लिए मिलेगा। एक बार फिर से सरकार की तरफ से लॉकडाउन लगा दिया जाएगा और फिर सब कुछ यहाँ से बंद हो जाएगा, फिर खुलने में छः सात महीने लगेंगे। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है TGT PGT भर्ती को लेकर। पहले हम बात करेंगे TGT PGT की योग्यता के बारे में, उसके बाद बात करने वाले हैं चार हज़ार दो सौ प्लस बाईस हज़ार पदों को लेकर। पिछले दो से तीन दिनों से लगातार TGT PGT भर्ती को लेकर योग्यता को लेकर सवाल खड़े किए जा रहे हैं। कई बार समाचार पत्रों में ये बताया जाता है कि यहाँ पे पाकिस्तानी मतलब कि लाहौर की जो डिग्री है वो अभी भी वैलिड है। उसकी वजह आप जानते हैं कि सौ साल पुराने नियमों से आपकी जो भर्ती है वो देखने के लिए मिल रही है। इसके अलावा TGT जीव विज्ञान की अगर बात की जाए तो यहाँ से योग्यता को लेकर पेच फंसा हुआ है। अगर बात की जाए भर्ती के विज्ञापन में जीव विज्ञान विषय की अर्हता को लेकर अभ्यर्थी की समस्या बन गई है। उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड ने जारी विज्ञापन की अर्हता की अगर बात की जाए, विषय के साथ बीएससी तय की है, साथ ही अगर बात की जाए बीएड अनिवार्य कर दिया गया है। इस तरह जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान में किसी एक विषय के साथ ही रसायन, इसके अलावा अगर बात की जाए बायोटेक्नोलॉजी या फिर कोई समकक्ष विषय लेकर बीएससी करने वाले अभ्यर्थियों के आवेदन मान्य नहीं किए जाएंगे। बायोटेक्नोलॉजी, वनस्पति विज्ञान, इसके अलावा अगर बात की जाए रसायन विज्ञान विषय के साथ ही बीएससी यहाँ से जो अभ्यर्थी वो आवेदन कर सकते हैं। इसको लेकर चयन बोर्ड के माध्यम से निर्धारित अर्हता के कारण आवेदन न करने वाले अभ्यर्थियों का कहने की परेशानी बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। उनका कहना है कि उनकी तरह जंतु और इसके अलावा वनस्पति विज्ञान के किसी एक विषय के साथ माइक्रोबायोलॉजी या फिर माइक्रोटेक्नोलॉजी या फिर बायोकेमिस्ट्री व अगर बात की जाए तो यहाँ पर सैन्य विज्ञान में से किसी एक विषय से बीएससी करने वाले अभ्यर्थी इस भर्ती में शामिल होने से बाहर हो गए हैं। इस तरह बड़ी संख्या में प्रदेश भर के अभ्यर्थी आवेदन करने को लेकर मौका छीन लिया गया है। उनके माध्यम से मांग की जा रही है कि योग्यता में बदलाव किया जाए, अदरवाइज अभ्यर्थी आगे अपनी आवाज़ उठाएंगे। लेकिन वही दूसरी तरफ बात की जाए चार हज़ार दो सौ प्लस बाईस हज़ार पदों के बारे में, आप जानते हैं कि TGT PGT भर्ती के अंदर कंप्यूटर विषय को शामिल नहीं किया गया है। जीव विज्ञान के अंदर पदों की संख्या कम है। अगर दूसरे किसी विषय में चार सौ पाँच सौ पद आ भी गए हैं तो वहाँ पर कंपटीशन काफ़ी ज़्यादा होगा, क्योंकि मेल की संख्या तो होगी, साथ में फीमेल की भी संख्या होगी, क्योंकि फीमेल के अंदर पदों की संख्या काफ़ी कम है। इन तमाम मुद्दों को लेकर अभ्यर्थियों के माध्यम से मांग की जा रही है कि TGT PGT भर्ती को लेकर संशोधित विज्ञापन जारी किया जाए और ये जो नया संशोधित विज्ञापन जारी हो उसके अंदर तदस्थ शिक्षकों की सीटों को जोड़ लिया जाए, क्योंकि लगभग बाईस हज़ार से ज़्यादा तदस्थ शिक्षकों की सीटें खाली हैं, जिसके बारे में आज की तारीख में आप सभी को धरना प्रदर्शन देखने के लिए मिलेगा चयन बोर्ड के ऊपर। चयन बोर्ड के ऊपर अभ्यर्थियों के माध्यम से कल की तारीख में माननीय चेयरमैन को यहाँ से पत्र लिखकर जानकारी दी गई थी कि सत्ताईस हज़ार से अधिक पदों पर TGT PGT भर्ती को लेकर चयन बोर्ड के माध्यम से भी आश्वासन दिया गया था। इसके अलावा मुख्यमंत्री के माध्यम से भी यहाँ से कहीं ना कहीं इस मुद्दे के बारे में जानकारी दी गई थी, लेकिन सब कुछ हो जाने के बाद भी सत्ताईस हज़ार पदों पर नई भर्ती के बारे में कोई जानकारी नहीं निकली।
आज अगर बात की सुबह ग्यारह बजे अभ्यर्थियों के माध्यम से सत्ताईस हज़ार पदों पर शिक्षक भर्ती प्रक्रिया शुरू करने को लेकर यहाँ से जो मांग है वो रखी जाएगी, जिसके लिए अभ्यर्थी बढ़ चढ़कर चयन बोर्ड पहुँचने वाले हैं। जो भी अपडेट होगी आप सभी को दे दी जाएगी, क्योंकि आज होने वाले धरना प्रदर्शन के बाद देखना होगा कि चयन बोर्ड की तरफ से क्या जवाब दिया जाता है, क्योंकि TGT PGT भर्ती के अंदर अभी तक नया पोर्टल नहीं खोला गया है। जब तक पोर्टल नहीं खुलेगा तब तक नए अधियाचन नहीं आएंगे और जब तक अधियाचन नहीं आएंगे तब तक नई TGT PGT भर्ती के अंदर सीटों की संख्या नहीं बढ़ेगी। इन्हीं तमाम मुद्दों को लेकर आज की तारीख में अभ्यर्थी मुलाकात करने पहुंचेंगे। जो भी जानकारी होंगी आप सभी को दी जाएंगी। जहां पे अभ्यर्थी बाईस हज़ार सीटों को लेकर ज़्यादा फोकस करने वाले हैं, क्योंकि अगर बाईस हज़ार में से आधी सीटें भी जुड़ी तो पदों की संख्या चौदह पंद्रह हज़ार हो जाएगी। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि संबंधित है उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर। उत्तर प्रदेश में नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए सरकार हमेशा की तरह छात्रों के साथ कहीं ना कहीं गुमराह करने का काम करती आ रही है। पुराने बेसिक शिक्षा मंत्री जी के माध्यम से नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती को लेकर विवादित बयान दिए जाते थे, क्योंकि उनके अधिकारी कहीं ना कहीं इस बात को स्वीकार करते थे कि उनके पास में पर्याप्त संख्या में शिक्षक मौजूद हैं। फिर उसके बाद आप सभी को नए शिक्षा मंत्री देखने के लिए मिले, उनके माध्यम से भी इस प्रकार के बयान जारी किए गए कि भाई हमारे पास पर्याप्त संख्या में यहाँ से शिक्षक मौजूद हैं। लेकिन सबसे बड़ी जो घोटाला देखने के लिए मिला वो ये था कि शिक्षा मित्र अनुदेशकों के पदों को जोड़कर सरकार बार बार की तरह यहाँ से कहीं ना कहीं जो दावे वो पेश करती थी, इन दावों की पोल तब खुली जब विधानसभा के अंदर बता दिया गया कि हमारे पास में इतने शिक्षक मौजूद हैं और इतने शिक्षा मित्र हैं, और इसको लेकर लगातार विवाद हुआ। विवाद का कारण आप सभी जानते हैं कि शिक्षा मित्रों को अनुपात में शामिल करना। उसके बाद सरकार बैकफुट पे आ गई। फिर सरकार के माध्यम से बेसिक शिक्षा परिषद की ओर से मांग की गई कि भाई रिक्त पदों की हमें जानकारी दे दी जाए। लगातार सात से आठ पत्र जारी हुए, कुछ जिलों के माध्यम से रिक्त पदों की जानकारी दे दी गई, कुछ के माध्यम से अभी भी लंबित है। उसी क्रम में अगर बात की जाए स्कूलों के अंदर, तो कल की सब जानकारी मैंने आप सभी को पहले ही दे दी थी कि सत्रह हज़ार से ज़्यादा पद हो, खाली होने की जानकारी मिली है, जो कि ज़्यादा चौंकाने वाली नहीं है, क्योंकि अगर शिक्षा मित्रों को छात्र शिक्षक अनुपात में शामिल नहीं किया जाएगा तो इसमें आपको बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी देखने के लिए मिलेगी। एक एक जनपद से लगभग पाँच हज़ार से ज़्यादा पद खाली होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अलग अलग जनपदों की जब बात की जाए तो पाँच पाँच हज़ार पद खाली होंगे। टोटल पचहत्तर जनपदों के अंदर अगर आप दो गुने पद भी जोड़ दीजिए कि भाई दो हज़ार ही पद खाली हैं, तो पदों की संख्या आप सभी के सामने डेढ़ लाख से ज़्यादा निकल आती है। अगर आप इसको तीन गुना कर दें तो पदों की संख्या आप सभी के सामने दो लाख दस हज़ार से ज़्यादा निकलेगी। इन शॉर्ट आप सभी को पहले ही बताया गया था कि उत्तर प्रदेश के प्राथमिक और उच्च प्राथमिक के अंदर लाखों की संख्या में पद खाली पड़े हुए हैं, लेकिन इससे पहले सरकार के माध्यम से, पुराने बेसिक शिक्षा मंत्री के माध्यम से जिस प्रकार बयान दिए जाते थे कि हमारे पास छात्र अनुपात पूरा है, हमारे पास शिक्षा मित्रों की संख्या है, हमें वेतन देना पड़ता है, वो कहीं ना कहीं इस बात को छुपाते थे कि उनके पास शिक्षकों की संख्या तो पर्याप्त है, लेकिन शिक्षा मित्रों की आड़ में शिक्षकों के पदों को छुपाए जाने का प्रयास किया जाता था, जो कि आरटी एक्ट और नई शिक्षा नीति के अनुसार बिल्कुल भी वैलिड नहीं था।
विधानसभा के अंदर कहीं ना कहीं सरकार ने जब से आंकड़े पेश करे थे, उसके बाद विरोध के बाद सरकार ने दोबारा से जानकारी मांगी और उसमें आप सभी के सामने आंकड़े निकल कर आ चुके हैं कि सत्रह हज़ार जिससे ज़्यादा शिक्षकों की कमी है। अब ये कुछ ही जिलों के आंकड़े सामने आ रहे हैं। धीरे धीरे करके जब पिचहत्तर जिलों के आंकड़े सामने आएंगे तो इस बात को कहने में कोई दो राय नहीं है कि पिचहत्तर जिलों के अंदर अगर आंकड़े दो गुने भी होते हैं तो लगभग एक लाख पचास हज़ार के आसपास आपको जो पद है वो देखने के लिए मिलेंगे, जिसके बारे में कल भी मैंने आपको बताया था कि सरकार चाहे तो इक्यावन हज़ार प्लस सत्रह हज़ार से अधिक पदों पर नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती का विज्ञापन जारी कर सकती है, लेकिन ये संभव तभी होगा जब लगातार सरकार के ऊपर दबाव बनाया जाएगा, जिस प्रकार छात्र शिक्षक अनुपात को लेकर बनाया गया था। वहीं दूसरी तरफ बात की जाए अपनी अगली अपडेट के बारे में जो कि संबंधित है यूपी के अंदर 1850, इसके अलावा इकतालीस सौ पदों पर नई भर्ती को लेकर। साथ ही अगर बात की जाए आरक्षण विवाद को लेकर, उत्तर प्रदेश भर्तियों के अंदर लगातार आरक्षण को लेकर आप सभी को जो विवाद है वो देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे अगर बात की जाए उत्तर प्रदेश के अंदर लगभग 1850 नगर नियोजकों की जो भर्तियाँ वो आपको देखने के लिए मिलेंगी, जहाँ बताया जाता है कि आवास विभाग के अंदर शहरों में आबादी के आधार पर 1850 नगर नियोजकों की जो भर्ती पर विचार कर रहा है। नीति आयोग की सिफारिश के आधार पर तीस हज़ार की आबादी को लेकर एक नगर नियोजक रखा जाएगा, जिसको लेकर उच्च अधिकारियों की बैठक में इसके संबंध में सहमति बन चुकी है। इसके अलावा कुछ और जानकारी नीचे लिखी हुई है। इन शॉर्ट ये कि 1850 पदों पर आपकी जो भर्तियाँ वो देखने के लिए मिलेंगी, लेकिन 1850 के अलावा भी 4100 पदों पर आपको और भर्तियां देखने के लिए मिलती हैं। जहां पे अगर बात की जाए जेएसएससी के माध्यम से लगभग चार सौ बावन पदों को लेकर अशुलिपिक रिक्त पदों की भर्ती निकाली गई है, जिसके लिए न्यूनतम आयु 21 वर्ष देखने के लिए मिलती है। आवेदन करने के लिए नीचे आप सभी के सामने जानकारी दी गई है और इस वेबसाइट पर जाकर आप सभी आवेदन कर सकते हैं, जिसमें आप सभी के सामने 27 जुलाई 2022 तक आवेदन लिए जाएंगे। इसके साथ ही आरपीएससी के माध्यम से अगर बात की हॉस्पिटल केयर टेकर के लिए पचपन पदों की भर्ती निकाली गई है। ज़्यादा जानकारी के लिए स्क्रीनशॉट लेकर पढ़ सकते हैं और जानकारी नीचे लिखी हुई है, इस वेबसाइट पर जाएं। इसके अलावा रेलवे के अंदर अगर बात की जाए अप्रेंटिसशिप के माध्यम से लगभग आप सभी के सामने तीन हज़ार छः सौ बारह पदों पर भर्ती आपको देखने के लिए मिलेगी, जिसका विज्ञापन यहाँ से जारी कर दिया गया है। न्यूनतम आयु पंद्रह से चौबीस वर्ष देखने के लिए मिली है। आयु की गणना सत्ताईस जून दो हज़ार बाईस से होगी। यहाँ पे जो पात्रता रखी गई वो दसवीं पास आप सभी को देखने के लिए मिलती हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे लिखी वेबसाइट पर आप सभी आवेदन करें। लेकिन हम बात करने वाले थे उत्तर प्रदेश के अंदर लगातार आरक्षण को लेकर खड़े होने वाले विवाद के बारे में। आप जानते हैं कि उत्तर प्रदेश की तमाम भर्तियों को लेकर आरक्षण के बारे में आप सभी को विवाद देखने के लिए मिलते हैं। उसी क्रम में कल की तारीख में पीईटी को लेकर यहाँ से एक नोटिफिकेशन जारी किया गया, जिसमें अगर बात की जाए अनरिजर्व की जो कट ऑफ है वो देखने के लिए मिली छियासी दशमलव एक सात। तो वहीं अगर बात की जाए आप सभी के सामने ओबीसी और इसके अलावा अगर बात की जाए ईडब्ल्यूएस को लेकर, इनकी जो कट ऑफ है छियासी दशमलव एक सात देखने के लिए मिली है। और इनके अंदर लगातार इस प्रकार के मामले देखे जा रहे हैं कि पीईटी के अंदर किसी प्रकार का कोई भी आरक्षण का लाभ नहीं मिल रहा है, चाहे वो ओबीसी के अभ्यर्थी हों या फिर ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थी। लगातार इनको लेकर छात्रों की ओर से मांग भी की जा रही है। लेकिन यहाँ पे मैंने कई बार आप सभी को बताया है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से उस प्रक्रिया को फॉलो किया गया था, जिसमें कहा गया था कि एक ही स्तर पर आरक्षण का लाभ मिलेगा।
जिसके चलते धीरे धीरे करके ओबीसी और ईडब्ल्यूएस को अब लाभ मिलना कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। और कई बार आप सभी ने ऐसा देखा भी होगा कि वहाँ पे ईडब्ल्यूएस और ओबीसी की कट ऑफ जनरल से ज़्यादा जाती है, उसका कारण भी यही है। वीडियो को लाइक कर दें, साथ ही शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।